Hello दोस्तों, मैं doctor Animesh MS general surgeon. दोस्तों, सोशल मीडिया पे ये न्यूज़ फैली हुई है कि 5G के नेटवर्क की वजह से और उसके तरंगों की वजह से कोरोना वायरस का इन्फेक्शन हो रहा है। तो इस वीडियो में मैं आपको 5-6 रीजंस बताऊंगा कि ऐसा क्यों नहीं हो रहा है। ये सिर्फ एक अफवाह है। 5G network की वजह से या रेडियो फ्रीक्वेंसी या रेडियो वेव्स की वजह से कोई भी कोरोना वायरस का इन्फेक्शन नहीं हो रहा है। मैं आपको रीजंस के साथ इस वीडियो में डिस्कस करूंगा। देखिए, पहला रीज़न ये है कि कोरोना वायरस जो ओरिजिनेट हुआ था, कोरोना वायरस जहां से फैलना शुरू किया था वो शहर था वुहान। चाइना का जो शहर है वुहान, वहां से कोरोना वायरस फैलना शुरू हुआ था। लेकिन अगर 5G network की वजह से कोरोना वायरस फैल रहा है तो कोरोना वायरस का सबसे पहला इन्फेक्शन साउथ कोरिया में होना चाहिए, क्योंकि 5G network सबसे पहले साउथ कोरिया में ही लगा था। चाइना से भी पहले 5G का नेटवर्क साउथ कोरिया में लगा था, लेकिन साउथ कोरिया में कोरोना वायरस के केसेस बहुत बाद डिस्कवर हुए। पहले चाइना में हो गया, उसके बाद साउथ कोरिया में डिस्कवर हुआ। लेकिन साउथ कोरिया में 5G network almost 6-8 महीने पहले से आ गया था, चाइना में तो बहुत बाद में आया 5G network. इसके अलावा साउथ कोरिया ही नहीं, यूके और यूएसए में भी जो 5G network था वो चाइना से पहले आया था, लेकिन कोरोना वायरस के केसेस चाइना के बाद आए यूएसए और यूके में। अगर 5G network से होता तो साउथ कोरिया, यूएसए, यूके में पहले कोरोना वायरस का इन्फेक्शन होता, फिर चाइना में होता। तीसरा रीज़न ये है दोस्तों कि 5G का नेटवर्क पूरे वर्ल्ड में लगभग 61 कंट्रीज़ में है, लेकिन कोरोना वायरस लगभग ऑलमोस्ट सारे कंट्रीज़ में, सारे टेरिटरीज़ में है। लगभग 210-220 कंट्रीज़ हैं, टेरिटरीज़ हैं, और हर जगह पे कोरोना वायरस का इन्फेक्शन है। हर जगह पे 5G network नहीं है, सिर्फ 60-61 कंट्रीज़ हैं जहां 5G network है, लेकिन कोरोना वायरस तो हर जगह है। अगर 5G network की वजह से होता तो सिर्फ 60-61 कंट्रीज़ में ही कोरोना वायरस होता, बाकी कंट्रीज़ में नहीं होता। और सबसे इंपॉर्टेंट चीज़, इंडिया में तो 5G network है भी नहीं, फिर भी कोरोना वायरस के इतने ज़्यादा केसेस बढ़ रहे हैं हर दिन। तो इसका क्या मतलब है? सीधा यही मतलब है कि 5G network की वजह से कोरोना वायरस नहीं फैल रहा है। जहाँ पर टावर्स ज़्यादा हैं, जैसे यूएसए में, यूके में, अब तो चाइना में भी टावर्स हैं, लेकिन कोरोना वायरस के केसेस वहाँ पे ज़्यादा नहीं बढ़ रहे हैं। जहाँ पे टावर्स नहीं हैं वहाँ बढ़ रहे हैं कोरोना वायरस के केसेस। ये भी एक रीज़न है कि 5G network और कोरोना वायरस का कोई link नहीं है। कुछ लोग बोलते हैं सर 5G network की वजह से जो रेडियो वेव्स पैदा होते हैं उससे कोरोना वायरस फैलता है। अरे, उससे अगर कोरोना वायरस फैलता तो पूरे दुनिया में समान रूप से पेशेंट्स बढ़ते हैं, समान रूप से कोरोना वायरस के केसेस बढ़ते हैं, सिर्फ इंडिया में ही नहीं बढ़ते या सिर्फ किसी पर्टिकुलर जगह पे नहीं बढ़ते। अगर नेटवर्क 5G का पूरे वर्ल्ड में होता, आप कह रहे हो रेडियो वेव फैलते हैं, रेडियो वेव से कोरोना वायरस फैलता है, तो वो रेडियो वेव पूरे वर्ल्ड में फैले हुए हैं, तो सारे जगह, हर जगह केसेस ऑलमोस्ट बराबर तेज़ी से फैलते हैं। लेकिन इंडिया में ही क्यों तेज़ी से फैल रहे हैं?
5G network की वजह से नहीं, वो यहाँ पर लोग सोशल डिस्टेंसिंग नहीं कर रहे हैं, प्रिकॉशंस नहीं ले रहे हैं, मास्क नहीं पहन रहे हैं, इसलिए केसेस ज़्यादा बढ़ रहे हैं। कुछ लोग कहते हैं बॉडी में जो ऑक्सीजन होता है वो रेडियो वेव एब्जॉर्ब कर लेता है और उसकी वजह से कोरोना वायरस हो जाता है। दोस्तों ये सब बातें फेक हैं, बिल्कुल भी सच्चाई नहीं है। मैंने बहुत सारे रीजंस दे दिए हैं। अब आपको समझ में आ गया होगा कि 5G और कोरोना वायरस का कोई link नहीं है। अगर वीडियो पसंद आई हो तो शेयर ज़रूर करें, लाइक करें और चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो कर दीजिए। मिलते हैं दोस्तों नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए टेक केयर।